Number system का ये टॉपिक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम के लिए। तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं कि किस टाइप के क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं। जैसे क्वेश्चन अगर हमें दे रखा है, यदि x is equal to हमें दे रखा है रूट थ्री प्लस का रूट टू और हमें वैल्यू अगर बतानी हो x plus one upon x की वैल्यू यहाँ पे हमें ज्ञात करनी है, तो कैसे इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे। यहाँ पे x की वैल्यू तो हमें पता है, अगर हम वन अपॉन एक्स की वैल्यू फाइंड कर लें तो इन दोनों को ऐड करने के बाद आंसर हमें पता लग जाएगा। तो हम कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ वन अपॉन एक्स की वैल्यू यहाँ पे हम फाइंड करेंगे तो वन अपॉन एक्स और इस x की वैल्यू यहाँ पे हम लगाएंगे तो वन अपॉन एक्स की वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे तो रूट थ्री प्लस का क्या हो जाएगा, रूट टू हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा रूट थ्री प्लस का रूट टू हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करने के लिए इसी से साइन चेंज करके हम ऊपर नीचे माइनस मतलब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा रूट थ्री माइनस का रूट टू से ही ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब ये इससे कैंसिल हो जाएगा, कोई फ़र्क पड़ेगा क्या क्वेश्चन पे, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो अब इसकी इससे मल्टीप्लाई होगी तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, रूट थ्री माइनस का रूट टू हो जाएगा। और यहाँ पे एक फॉर्मूला बन रहा है a plus b a minus b, क्या होता है a square minus b square, मतलब यहाँ हो जाएगा रूट थ्री का स्क्वायर और माइनस यहाँ पे किसका स्क्वायर हो जाएगा, रूट टू का स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा रूट थ्री माइनस का रूट टू और अपॉन में स्क्वायर से रूट हटेगा थ्री बचेगा यहाँ पे, माइनस यहाँ पे कितना बच जाएगा, स्क्वायर से रूट हटेगा तो टू बच जाएगा। इसका मतलब यहाँ वैल्यू हमारी कितनी निकलेगी, रूट थ्री माइनस का रूट टू और अपॉन में कितना आ जाएगा वन। तो ये वैल्यू किसकी निकल के आई है, वन अपॉन एक्स की वैल्यू आ गई हमारी कितनी, रूट थ्री माइनस का रूट टू। अब हम x और वन अपॉन एक्स की वैल्यू को ऐड करेंगे आपस में, तो ये हो जाएगा x plus का वन अपॉन एक्स, मतलब x की वैल्यू हम यहाँ पे पुट करेंगे तो ये हो जाएगा रूट थ्री प्लस का root two plus one upon x की वैल्यू हम यहाँ से रूट थ्री माइनस का रूट टू पुट करेंगे तो यहाँ पे रूट टू से ये रूट टू कैंसिल हो जाएगा तो रूट थ्री रूट थ्री तो कितने रूट थ्री यहाँ पे आंसर आ जाएगा, मतलब टू रूट थ्री हमारा आंसर यहाँ पे हो जाएगा। इसके आगे एक क्वेश्चन और देखते हैं। जैसे हमें क्वेश्चन दे रखा है यहाँ पे n is equal to हमें दे रखा है यहाँ पे सेवन प्लस का फोर रूट थ्री और वैल्यू हमें बतानी है यहाँ पे रूट एन प्लस का वन अपॉन रूट एन की वैल्यू हमें यहाँ पे फाइंड करनी है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, हमें यहाँ पे n की वैल्यू दे रखी है, वैल्यू निकालनी है रूट एन की। तो रूट एन की वैल्यू कैसे निकलेगी, अगर हम यहाँ पे स्क्वायर बना लें तो यहाँ से स्क्वायर हटेगा इधर रूट लग जाएगा, तो इसको हमें स्क्वायर बनाना पड़ेगा। तो कैसे बनाएंगे इसको स्क्वायर, सेवन को हम क्या लिख सकते हैं, फोर प्लस थ्री लिख सकते हैं, ये वाला फोर हम वैसे ही रखेंगे फोर रूट थ्री, और इसको हम क्या लिख सकते हैं, टू का स्क्वायर लिख सकते हैं, और थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, रूट थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं। यहाँ पे देखो स्क्वायर से रूट हट जाएगा तो थ्री ही बचेगा यहाँ पे, और प्लस इस फोर को क्या लिखेंगे, two into two root three ऐसे लिख सकते हैं हम इसे। तो देखो यहाँ पे हमारा एक स्क्वायर बन गया, a square plus b square plus two a, a की जगह टू और बी की जगह कितना आ गया, रूट थ्री आ गया। तो इसका मतलब हम इसे लिख सकते हैं टू प्लस रूट थ्री का होल स्क्वायर।
तो n की वैल्यू हमारी यहाँ पे आ गई टू प्लस रूट थ्री का होल स्क्वायर। अब यहाँ से स्क्वायर हटाएंगे और यहाँ पे क्या लग जाएगा, रूट लग जाएगा। तो n की वैल्यू आ जाएगी हमारी कितनी, टू प्लस का रूट थ्री यहाँ पे आ जाएगा। तो रूट एन की वैल्यू हमारी ये निकल के आ गई। अब वन अपॉन रूट एन की वैल्यू निकालने के लिए हम कैसे निकालेंगे, अभी हमने देखा था कि हमें वैल्यू दे रखी थी रूट थ्री प्लस का एक्स की वैल्यू हमें दे रखी थी रूट टू। तो जब हमने वन अपॉन एक्स की वैल्यू निकाली थी तो रूट थ्री माइनस का रूट टू निकली थी। इसका मतलब रूट एन की value two plus root three है, तो वन अपॉन रूट एन की वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ पे बस केवल और केवल माइनस आ जाएगा, मतलब टू माइनस का रूट थ्री आ जाएगी, क्योंकि सॉल्व तो वैसे ही करना पड़ेगा हमें। तो अब इन दोनों को ऐड कर देंगे तो ये कितना आ जाएगा, रूट एन प्लस का वन अपॉन रूट एन की वैल्यू हमारी क्या निकल के आ जाएगी, टू प्लस का रूट थ्री, टू प्लस का यहाँ पे रूट थ्री प्लस लगाएंगे और वन अपॉन रूट एन की वैल्यू लगा देंगे यहाँ पे टू माइनस का रूट थ्री हो जाएगी। अब रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो जाएगा, टू और टू कितना हो जाएगा यहाँ पे फोर, हमारा आंसर यहाँ पे हो जाएगा। इसके आगे एक क्वेश्चन और देख लेते हैं हम यहाँ पे। जैसे हमें क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है कि अगर x cube plus one upon x cube की वैल्यू ज़ीरो हो तो हमें वैल्यू बतानी है यहाँ पे x plus one upon x का की पावर फोर की वैल्यू हमें यहाँ पे बतानी है। तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे, हमें यहाँ दे रखा है x cube plus one upon x cube, इसका मतलब यहाँ पे हमें a cube plus b cube वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो वो कैसे हम लगाएंगे, हम जानते हैं यहाँ पे ए प्लस बी का होल क्यूब का फॉर्मूला हम यहाँ पे लगाएंगे। जैसे x plus one upon x का अगर हम क्यूब कर दें तो इसका क्यूब क्या हो जाएगा, ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है, a cube plus b cube plus three a b और ब्रैकेट में ए प्लस बी। मतलब ये हो जाएगा ए क्यूब मतलब एक्स क्यूब हो जाएगा प्लस बी क्यूब मतलब वन अपॉन एक्स का क्यूब हो जाएगा और plus three a b, three a की जगह कितना आ जाएगा एक्स और बी की जगह कितना आ जाएगा वन अपॉन एक्स और ब्रैकेट में ए प्लस बी होता है, मतलब यहाँ कितना आ जाएगा x plus one upon x हो जाएगा। ये एक्स से ये एक्स कैंसिल हो गया तो यहाँ पे कितना बचेगा x plus one upon x का होल क्यूब और इक्वल में x cube plus one upon x cube हो जाएगा यहाँ पे और प्लस का यहाँ कितना बचा थ्री और ब्रैकेट में x plus का वन अपॉन एक्स हो गया। अब इसकी वैल्यू हमें यहाँ पे पता है x cube plus one upon x cube की वैल्यू जीरो दे रखी है, इसकी जगह हम जीरो पुट कर देंगे इस पूरे की जगह और प्लस का थ्री यहाँ पे कितना आ जाएगा x plus का वन अपॉन एक्स हो जाएगा। यहाँ पे क्या चल रहा है x plus one upon x का होल क्यूब चल रहा है। इसको अब हम कैसे लिख सकते हैं, x plus one upon x को हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर और यहाँ पे हम ब्रैकेट में x plus one upon x इसको लिख सकते हैं, क्योंकि पावर दो ये रही, एक पावर ये रही, तीन पावर को इस तरीके से मल्टीप्लाई में लिख सकते हैं। इधर कितना बचा थ्री और x plus का वन अपॉन एक्स यहाँ पे बचा।
यहाँ पे x plus one upon x से x plus one upon x cancel कर सकते हैं हम, तो वैल्यू कितनी बची यहाँ पे x plus one upon x का whole square is equal to कितना बच जाएगा, थ्री बच जाएगा। मतलब x plus one upon x का होल स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ जाएगी, थ्री। अगर हम इसका एक बार और स्क्वायर कर दें तो हमें वैल्यू मिल जाएगी x plus one upon x की पावर फोर की। तो हम एक बार और इसका स्क्वायर करेंगे तो ये हो जाएगा x plus one upon x का स्क्वायर का एक बार स्क्वायर और हमने कर दिया और यहाँ पे थ्री का स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ पे ये हो जाएगा x plus one upon x की पावर टू और टू की मल्टीप्लाई हो जाएगी, यहाँ फोर आ जाएगी और यहाँ थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा, थ्री थ्री जा नाइन। तो ये हमारा आंसर यहाँ पे हो जाए। तो I hope आपको काफ़ी कुछ यहाँ पे क्लियर हुआ होगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन को किस तरीके से करना है, आपको बहुत सारी इसकी प्रैक्टिस करना है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट में।